हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Neelam's tips & vlog में। गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ चावल के पापड़ की बहुत ही आसान सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो गाइस, चावल के पापड़ बहुत ही ज़्यादा फूले हुए हैं और मैं आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी चावल के पापड़ बने हैं। तो आज इसी चावल के पापड़ की जो रेसिपी है मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और बनाने में बहुत ज़्यादा आसान होता है, झटपट से बन जाता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा इसी तरह की यूजफुल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए। सो गाइस, चावल का पापड़ बनाने के लिए हमने यहाँ पर चावल का आटा लिया है। एक छोटी कटोरी मैंने यहाँ पर चावल का आटा लिया है। बिल्कुल फाइन पाउडर है चावल का। जैसे हम रोटी बनाते हैं तो आटा बिल्कुल फाइन होता है, सेम वैसा ही यहाँ पर बिल्कुल फाइन पाउडर है इसका। तो एक कटोरी चावल का आटा मैंने ले लिया है। किसी बड़े बर्तन में आपको लेना है क्योंकि छोटे बर्तन में ये पापड़ बनाने में दिक्कत होगी, इसलिए आपको बड़े बर्तन में और हैवी यानी कि मोटे तले वाला बर्तन आपको ले लेना है। जिस कटोरी से मैंने यहाँ पर चावल का आटा लिया है उसी कटोरी से मेजर करके मैं यहाँ पर पानी डालूंगी। तो पापड़ अगर आप मेजर करके बनाते हो तो पापड़ बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं। तो यहाँ पर नौ कटोरी पानी डालना है, तो दो कटोरी पानी मैंने यहाँ पर डाल दिया हुआ है। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। सो गाइस, नौ कटोरी पानी मैंने यहाँ पर ले लिया है। गिलास या कटोरी किसी भी बर्तन से आप चावल का आटा नाप रहे हो उसी बर्तन से, सेम उसी बर्तन से आपको नौ गुना पानी इसमें डाल देना है। उसके बाद मैं यहाँ पर चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ। तो नमक ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि पापड़ सूखने के बाद नमक बहुत ज़्यादा हो जाता है। एक से दो पिंच मैं यहाँ पर बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है क्योंकि बिना बेकिंग सोडा के भी पापड़ काफ़ी अच्छे बनते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक लम्स फ्री बैटर हम तैयार कर लेंगे। तो अभी मैंने इसको नीचे ही रखा है क्योंकि गैस पर रखकर पकाने लगते हैं तो इसमें जो चावल का आटा है उसमें बहुत जल्दी से लम्स बन जाता है, इसीलिए हम सबसे पहले इसको लम्स फ्री बैटर तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम इसको पकाना शुरू करेंगे। सो गाइस, आप देख सकते हो इसका लम्स फ्री बैटर बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। और अब मैंने इसको गैस पर रख दिया है पकने के लिए। तो मैंने अभी फ्लेम को बिल्कुल फुल रखा हुआ है और फुल फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। फुल फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। जैसे जैसे बैटर गर्म होगा वैसे वैसे ही इसकी कंसिस्टेंसी थिक होने लगेगी। तो आप देख सकते हो बैटर गर्म होने लगा है और इसका जो कंसिस्टेंसी है वो थिक होने लगी है, इसका कलर चेंज होने लगा है। तो देख सकते हो गाइस, ये थोड़ा तो ये धीरे धीरे करके थिक होने लगा है। तो अब आप देख सकते हो गाइस, पहले से कहीं ज़्यादा इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो गई है। लेकिन इसमें अब अब इसमें उबाल आने लगा है। उबाल आने के बाद कम से कम पंद्रह मिनट तक हम इसको पका लेंगे। तो उबाल आने के बाद कम से कम पंद्रह मिनट तक आप इसको ज़रूर से पकाएं, क्योंकि उसके बाद इसको अच्छे से पकना ज़रूरी होता है। जैसे टाइम समझ नहीं आता तो जब ये उबाल आने लगे तो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक आप इसको पका लेंगे। तो ये क्वांटिटी पर भी डिपेंड करता है गाइज और फ्लेम पर भी डिपेंड करता है, लेकिन बॉयल आने के बाद कम से कम पंद्रह मिनट या बीस मिनट आपको इसको अच्छे से पकाना है। सो गाइज पंद्रह मिनट हो चुके हैं और बैटर हमारा पककर रेडी हो गया है। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसको अभी हम हल्का सा ठंडा होने देते हैं। सो गाइज ये हल्का सा ठंडा हो गया है। अब मैं इसमें जीरा डालूंगी और बहुत ही थोड़ा सा जीरा डालूंगी, क्योंकि गरम बैटर में ही या फिर साथ में हम जीरा डाल देते हैं तो जीरे का कलर छूट जाता है और इससे पापड़ का जो कलर है वो ख़राब हो जाता है। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ जीरे की जगह पर कलौंजी यानी कि ब्लैक सीड आप डाल सकते हो। उसके बाद गाइज हम इसको एक पॉलीथीन पर डाल देंगे। पॉलीथीन पर मैंने हल्का सा ऑयल लगाकर इसको ग्रीस कर लिया था। उसके बाद हम इसको मोटा मोटा सा डालेंगे, पतला नहीं डालना क्योंकि बैटर ऑलरेडी पतला है। ऐसे में अगर आप पापड़ को ज़्यादा पतला डालोगे तो ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो इसलिए बस इसको डालकर हल्का सा इसको शेप दे देना है। जैसा भी गोल मटोल छोटा या बड़ा आपको जैसा भी शेप पसंद है वैसा आप इसको दे सकते हो। पापड़ों को अच्छे से फैला देना है। फैलाने के बाद आपको कम से कम दो से तीन दिन तक इसको बिल्कुल अच्छे से सुखाना है। तो अगर आप बिल्कुल मॉर्निंग में ये पापड़ बनाते हो तो शाम तक ये पापड़ सूख जाता है, बिल्कुल अच्छे से बनकर एक ही दिन में रेडी हो जाता है। तो धूप पर डिपेंड करता है, एक या दो दिन आप इसको बिल्कुल अच्छे से धूप दिखा लीजिए, उसके बाद ये पापड़ हमारा बनकर तैयार हो जाता है। आप इसको सुखाकर साल भर के लिए आराम से स्टोर कर सकते हो। सो गाइज इन पापड़ को आप पंखे में भी सुखा सकते हो। तो आप देख सकते हो रात भर मैंने इस पापड़ को पंखे में सुखाया था। नेक्स्ट डे मैंने इसे दो तीन घंटे के लिए धूप में डाल दिया और बिल्कुल अच्छे से ये पापड़ मेरा सूख गया है। आप इस तरह से चावल का पापड़ बनाकर सुखाकर स्टोर करके साल भर के लिए रख सकते हो। तो आपको चावल के पापड़ की रेसिपी कैसी लगी गाइज प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को एक लाइक कर दें, हमारी इस मेहनत को अप्रिशिएट कीजिए प्लीज़। तो मैं अब आपको इसे तल कर दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हो तेल गर्म हो गया, इसमें मैंने जैसे ही पापड़ को डाला कुछ ही सेकंड में पापड़ बिल्कुल अच्छे से फूल गए। तो आप देख सकते हो ये अपने साइज़ से तीन गुना ज़्यादा बड़ा हो रहा है। मैं और भी पापड़ आपको तल कर दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड, चावल का जो पापड़ है बहुत ही अच्छा बना है। तो चावल के आटे का ये पापड़ की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपके इस लाइक से हमें पता चलता है कि आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं। वीडियो को आप फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हो। तो फ्रेंड आप देख सकते हो मैंने चावल का जो पापड़ है उसको तल लिया है और अब मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि ये पापड़ कितने ज़्यादा अच्छे और कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं।
और इस तरह से आप जितना भी चाहें उतना पापड़ आप झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हो। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है और बहुत ही कम चावल के आटे से बहुत सारे पापड़ बनकर तैयार हो जाते हैं। तो एक पापड़ मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितने ज़्यादा ये खस्ता बने हैं। बिल्कुल हाथ में, हाथ से दबाते ही चूर चूर हो जा रहे हैं। तो आप समझ सकते हो बहुत ही सॉफ्ट पापड़ बने हैं। I hope guys कि आपको चावल के पापड़ की रेसिपी पसंद आए। इसके अलावा और भी पापड़ की रेसिपीज मेरे चैनल पर हैं तो आप उन वीडियोज़ को भी ज़रूर देखिएगा। फिर मिलें किसी और अच्छे से वीडियो में।
Thanks watching.